इरादा नहीं है मेरा देश का नवजवान इंक्रिमेंटल प्रगति में विश्वाद नहीं करना। इस मेरा देश का नवजवान छलांग मारने के मूड में है फो problства मारके नई discouraged को प्राफ़्ट करने के बूड में हैं। मैं कहना चाहूंगा भारत के लिए गोल्ड नेरा है वेल्ष्विक परिस्थित्यों के तुलना में भी देखें ये गोल्ड नेरा है ये हमारा स्वर्णिम कालखंद है मेरे त्यार देश वाज्यों ये आवसर हमें जाने नहीं देना है ये मोका हमें जाने नहीं देना चाहिए और इसी मोके को पकड़ करके अपने सपने और संकल्पों को लेकर करके चल पड़ेंगे तो हम देश की स्वर्णिम भारत की जो अपेक्षा और हमें विप्सित भारत का 2047 का लक्ष हम पूरा करके रहेंगे हम सद्यों की बेडियों को तोड़ करके निकले हैं आज तुरिजम का खेत्र हो MSMS का खेत्र हो education हो health sector हो transport sector हो खेती और किसानी का सेक्टर हो हर सेक्टर में एक नया आधुनिक सिस्टिम बन रहा है हम विश्व की best practices को भी आगे रखते हुए हम आमारे देश की परिश्चितों के अनुसार आगे बढ़ना चाहते हैं हर सेक्टर में आधुनिक्ता की जरूरत है नयपन की जरूरत है टेक्नोलोजी को जोडने की जरूरत है और हर सेक्टर में हमारी नई नीत्यों के कारण इन सारे शेत्रों में नया सपोर्ट मिल रहा है नई ताकत मिल रही है हमारे सारे अवरोध हटे हमारी मंदी से दूर हो हम पूरे सामर्जा के साथ चल पड़े खील उठे सपनों को प्रा करके रहे सिद्धी को हम अपने नीकर देखे हम आत्मसाथ करे उस दिशा में हम चलना है अब आप देखिए कितना बड़ा बड़ावरा है मैं एक नम जमीनिस्टर की बात करूँ विमें सेल्फ हेल्फ गुरुप आज दस सार में हमारे 10 करोर बेहने विमें सेल्फ हेल्फ करुप में जूड़ी हैं 10 करोर नई बेहने हमें गर्व हो रहा है कि हमारे सामान्य परिवार की गाउं की 10 करोड महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बन रही है और जब महिला आर्थिक रुप से आत्मनिर्भर बनती है तब परिवार की निर्णे प्रक्रिया की हिस्सेदार बनती है एक बहुत बड़ी सामाजी परिवर्तन की गारंटेजे करकाती है मुझे गर्व है इस बात पर लेकिन साथ साथ मुझे गर्व है इस बात का भी है कि हमारे CEO आज दुनिया भर के अंदर अपनी धाग जमा रहे भारत के हमारे CEO विश्व भर में अपनी धाग जमा रहे हैं हमारे लिए खुजी की बात है कि एक तरफ मेरे CEO दुनिया भर में नाम कमा रहे हैं भारत का नाम बढ़ा रहे हैं तो दूसरी तरफ विमें सेल्फ होल गुरूप से एक करोड मेरी सामान ने परिवार की माताय बहने लखपती दीदी बनती है मेरे लिए ये भी उतना ही गर्वी की बात है अब हमने सेल्फ होल गुरूप को दस लाग रुपे से बिस लाग रुपे देने का निर्ट किया और जिसके मदद से वो अपने अनेगवित कामों को भड़ावा रहे है मेरे साथियों मेरे नौजवान इस तरफ ध्यान दे स्पेस सेक्टर एक फ्यूचर है हमारे साथ जुड़ा हुआ एक महत्वपूर पहलू है हम उस पर भी बल दे रहे हैं हमने स्पेस सेक्टर में के रखाता उसे हमने खोल दिया है हाँ सेंकड़ो स्टार्ट अप स्पेस के सेक्टर में आ रहे हैं है वाइंपरेंट बनता जाता हमारा स्पेस सेक्टर भारत को एक शक्ति शाली राष्ट बनाने का एक महत्वपूर अंग है और हम इसको दूर की सोच के साथ मजबूती दे रहे हैं आज प्रावेट सेटलाइट प्रावेट रॉकेट लांच हो रहे हैं ये गर्वे की बात हैं आज मैं कह सकता हूँ जम नीती सही होती है नियत स समर्पन से राष्ट का कल्यान यही मंत्र होता है तो निश्चित प्रणाम हम प्राप्त करके रहते हैं मेरे प्यारे देश्वास्चियों आज देश में नए अवसर बने तब मैं कह सकता हूँ दो चीज़े और हुए जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई छलांग दी है और यह है पहला है आध्वनिक इंफ्रास्ट्रक्टर का दर्बान हमने इंफ्रास्ट्रक्टर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानवी के जीवन में जो बादाएं है इस अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया ह पिछले एक दसक में अभूत पर वे इंफ्रास्ट्रक्टर का विकास हुआ है रेल हो रोड हो एर्पोर्ट हो पोड हो ग्राउन्मेंट करेक्टिविटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में कर निर्मान चलता हो साथ हजार से जादा अमर्त सरोवर बने हो दो लाग पंचायतों तक अप्टिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोर पक्के घर बनना गरीबों को एक नए आश्रे मिलना तीन करोन ने घर बनाने के संक्रप्र के साथ आगे बढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थिस्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने ये जो कया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा लाप समाज के उन्वर गोतन हम जब ग्रामिन सड के महां बनी है जिन की तरफ कोई देखता नहीं था जुस इलाकों को नहीं देखता था जिन गावों को नहीं देखता था दली थो पीडी थो शोची थो वंची थो पिछड़े हो आधिवासी हो जंगल पर रहने वाले हो दूर सुदूर पहड़ों पर रह हमारी नीतियों में रहा है हमारी नियत में रहा है हमारी रिफॉर्म में रहा है हमारी कारिशैली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नएने अवसर मिलते हैं नएने शेत्र में कदम रखने का उसके लिए संभावनाय बन जाती है और सबसे ज़्यादा रोजगार प्राप्त करने का अफ़सर इनी समय में उनको मिला है हमारा जो मद्दमबर के परिवार है मद्दमबर के परिवार को quality of life वो स्वाभावी को इसके अपेक्षा रहती है वो देश के लिए बहुत देता है तो देश का भी दाइत्व है कि उसकी जो मुक्ति की उसकी जो पेच्षा है उसको पूर्ण करने के लिए हम निरंत प्रयाद करते हैं और मैंने तो सपना देखा है कि 2047 जब विक्सित भारत का सपना होगा तो उसकी एक ही काई ये भी होगी कि सामान्य मानवी के जीवन में सरकार की दखले कम हो जहां सरकार की हम जरुत चोटी चोटी जरुतों पर भी ध्यान देते हैं हम चोटी चोटी आवस्चताओं पर ध्यान देते हैं और उसको लेकर हम चलते हैं चाहे हमारे गरीब का घर का चूला जलता रहे गरीब की मां को कभी आशु पी करके सोना न पड़े और इसके लिए मुप्ति इला सरकात का रंग नहीं लगता है जब saturation होता है तो उसकर पांत्थिकता का रंग नहीं लगता है जब saturation का मंतर होता है तब सत्यार्थ gjithas सरकार की दखल कम हो उझदिशा में हमने हजारों any complaints के लिए सरकार की माणभी पर बोज़ डालती थी। उसे सारे कम्प्लाइन्सस को दूर कि denial काईएशवाश्यों के लिए देश्थार से जादा कानूनों को खत्प कर दिया ताकि कानूनों की जंजाल के इन्देश्थाशवाश्यों को फस्त्ना न पढ़े ही हमने चोटी-चोटी गलतियों के कारण ऐसे कानू बने थे उनको जेल बे दतकेल दिया जाए हमने उन छोटे-छोटे कारणों से जेल जाने के जो परंपराई थी उन सारे कानूनों को नस्ट कर दिया और कानूनों को जेल बेजने के प्रावदान को व्यवस्ता से बाहर कर दिया है आज हमने जो आज़ादी के विरासत की विरासत के गर्वे की बात हम जो करते है सद्यों से हमारे पास जो क्रिमिनल लौथ है आज हमने उसको नए क्रिमिनल लौथ जिसको हमने नय सहीता के रूप में और जिसके मूल में दन नहीं और नागरिक को न्याए इस भाव को हमने प्रबल बनाया है इज अब लिविंग बनाने दिये देश को आपी मिशन में काम करा है हर लेवल पर मैं सरकार के प्रतिनी जीजों का आवान करता हूँ मैं जन प्रतिनी दी वो किसी भी दल के क्यों नहीं किसी भी राज्य के क्यों नहीं सबसे आगर करता हूँ कि हमने एक मिशन मोड में इज अब लिविंग के लिए कदम उठाने चाहिए मैं हमारे युवाओं को प्रोफेशनल स्कोर सब को मैं कहना चाहता हूँ आप अपने स्थान स्थान पर जहां पर आपको छोटी छोटी दिक्कते होती हैं आप उसके सॉल्डूशन को लेकर के सरकार को चिठी लिखते रहिए सरकार को बताइए कि बिना कारण की कठिनाई आए उसको दूर करने से कोई नुक्सान नहीं है मैं पक्का मानता हूँ आज सरकारे सम्वेदन सिल है हर सरकार स्थान ये स्वाराज की समस्ता होगी या राज्य सरकार होगी या केंदर सरकार होगी उसको तवज्जु देगे गवननेंस में रिफॉर्म्स ये हमें विक्सित भारत एट 2047 के सपने के लिए हमने उसको जोड लगा करके आगे बढ़ाना होगा ताकि सामान ने मानवी के जीवन में अवकास ही अवकास पादा हो रुकावटे खत्म ही खत्म होती चली जाए नागरीकों का डिगनीटी ओप सिटीजन नागरीकों के जीवन में सम्मान मिले डिलिवरी के समझ में कभी किसी को ये कहने के मौबद नाया कि ये तो मेरा हक ठक मिजी मिला नहीं उसको खोजना न पड़े सरकार के गवर्नस में डिलिवरी सिस्टिम को और मजबुदी चाहिए आप देखिए देश में जब हम रिफॉर्म की बात करते हैं आज देख पर करीब करीब तीन लाख समस्ताएं काम करिए चाहिए पंचायत हो नगर पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो यूटी हो स्टेट हो डिस्टिक हो कि छोटी मोटी तीन लाग करीपरी काईयां है अगर ही हमारे तीन लाग की काईयों को मैं आज आवान करता हूँ कि अगर आप साल में अपने स्तरपन जिन चीजों की जरुते सामान ने मानविक लिए दो रिफोर्म करें जादा नहीं कह रहा हूं मेरे साथियों एक पंचा है तो एक राज्चे सरकार हो कोई भी भाग हो सिरफ एक साल में दो रिफोर्म और उसको जमीन पर उतारें आप देखिए हम देखते ही देखते ही एक साल में करीब परी 25-30 लाख रिफोर्म कर सकते हैं जब 25-30 लाख रिफॉर्म हो जाए तब सामान्य मानवी का विश्वास कितना बढ़ जाएगा उसकी शक्ति रास को डेंज चाई पर ले जाने में कितनी काम आएगी और इसलिए हम अपने स्तर पर होती है चलती से मुक्ति पाकर के बदलाओं के लिए आगे आए हिम्मत के साथ आगे है और सामान्य मानवी की जरूत चोटी-चोटी जरूत होती है पंचायट लिवल पर भी वो मुसीबते जेल दहाए उन मुसीबतों से मुक्ति दिलाए तो मुझे पक्का भी स्वास है कि हम सपनों को पार कर सकते हैं मेरे प्यारी देश स्वास्यों आदेश हुआ है हमारे देश का नवजवान नई सिद्ध्यों को चुमना चाहता है नए नए सिखरों पर कदम रखना चाहता है और इसलिए हमारी कोशिज है हर्ट सेक्टर में कार्य को हम गती दे तेज गती दे और उसके बारा पहले हम हर सेक्टर में नए आउसर पैदा करें दूसरा इस बदलती हुई ववस्ताओं के लिए जो सपोर्टिम इंफ्रसक्टर चाहिए उन इंफ्रसक्टर पर हम बदलाओ के मजबुती देने के दिज़ा में काम करें और तीसरी बात है नागरीकों की मुल्भूत कि दाओं के विशह में हम प्रात्विक्ता दें उसको बल दें इन तीनों भारत में एक एस्प्रेश्टर सुसाइटी का निर्माण किया है और उसके पनराम सरूप आज समाज खुद एक विश्वास से भड़ा हुआ है हमारे देश वास्चों की आकांशा है उनके एस्प्रेशन्स हमारे नव जबानों की उर्जा हमारे देश के सामर्थे के साथ जोड़ करके हम आगे बढ़ लेकि एक लगख लेकर के चल रहे मुझे पीश्वाद है रोजगार और स्वरोजगार नए रिकॉर्ड के आउसर पर हम काम किया है प्रती व्यक्ति आज आज दोगुनी करने में हम सभल हुए है ग्लोबल ग्रोथ में भारत का योगजान बढ़ा है भारत का एक्षपोर्ट लगातार बढ़ रहा है विदेशी मुदरा भंडार लगातार बढ़ा हुआ है पहले से दोगुना पहुँचा है ग्लोबल संसानों का भारत के पती भरोशा बढ़ा है मुझे विश्वात है भारत की दिशा सही है भारत की गती तेज है और भारत के सपनों में सामर्थ है लेकिन इस सब के साथ संबेदन सिल्का का हमारा मार्ग हमारे लिए उर्जा में एक नई चेतना भरता है ममभाव हमारे कारे के साइली है समभाव भी चाहिए ममभाव भी चाहिए उसको ले करके हम चलना है साथियों मैं जब करोना काल को याद करता हूँ करोना की वेश्विक महामारी के बीच सबसे तेजी से एकोनोमी को बहतर बनाने वाला कोई देश है तो वो देश भारत है तब लगता है कि हमारी दिशा सही है जब जात पात मत पंत उपर उठकर हर गर्थ तिरंगा फैराये जाता है तब लगता है देश की दिशा सही है आज पुरा देश तिरंगा है हर गर तिरंगा है न कोई जात है न कोई पात है न कोई उच है न कोई नीच है सभी भारती है यही तो हमारी दिशा की ताकत है जब हम 25 करोज लोगों को गरीबी से बाहर निकालते है तब हमारा विश्वास पक्का हो जाता है कि हमने गती को बराबर मैंटेन किया है और सपनों को साकार करना अब दूर नहीं है जब सो से अधिक आकांची जिले अपने राज के अच्छे जिलों की फर्दा कर रहे बराबी कर ले लगे हैं तो हमें लगता है कि हमारी दिशा और गती दोनों सामर्दवान है जब हमारे उन आजी वासिसाथियों को वो मदद मिलती है पियम जन्मन के द्वारा उनको जो जोजना हैं पहुँची थी आबादी बहुत छोटी है लेकिन बहुर दोसुर्दूर इलाकों में छूट पूट छूट पूट परिवार रहते हैं हमने उनको खोच के निकाला है उनके लिए चिंता की है तब लगता है कि सम्वेदन सिलता से जब काम करते हैं तब संतोष कितना मिलता है वर्किंग मुमेन के लिए पेड़ मेटनिटी लीव बारा हपते से बढ़ा करके 26 हपते कर दिते हैं तब तब नारी का सम्मानी करते हैं इतना नहीं है नारी के प्रति सम्वेदन सिल भावते निर्ने करते हैं लेकिन उसके गोद में जो बच्चा पला है न उसको एक उत्तम नागरिक बनाने के लिए मा की जो जरूरत है उसमें सरकार रुकावट न मने इस संवेदन सिल भावना से उस दिननाई को हम करते हैं जब मेरे दिव्यांग भाई बहन भारतिय साइन लेंग्वेज की बात हो या तो सुगम में भारत का भियान हो उसको लगता है कि मेरी भी डिगनीटी है मेरे पते संवेश के दागरी संवान के भाव से देखता है और परालंपिक में तो हमारे खिलाडी नहीं नहीं ताकत दिखाने लगे हैं तब लगता है कि ही जो मेरा ममभाव है हम सब का ममभाव है उसकी ताकत नगर आती है